प्यारे प्यारे पढ़ाकू बच्चों, आप लोगों का स्वागत है इस एपिसोड में। इससे के पहले के एपिसोड में हम लोगों ने biodiversity in living organism का फर्स्ट पार्ट देख चुका है, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट बेसिक कॉन्सेप्ट के बारे में हम लोगों ने जान चुका है। आज के इस कॉन्सेप्ट में हम लोग classification जानने वाले हैं और आप लोगों को इसका नोट्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपलोड कर दिया गया है, वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। तो देखिए, आखिर जो ऑर्गेनिज्म है, मतलब जो जीव है, उनको classification करने की आवश्यकता क्यों पड़ा? तो उसको classification करने की आवश्यकता इसलिए पड़ा क्योंकि हम उसको अच्छे से अध्ययन कर सके, उनके बारे में अच्छे से एक एक करके जान सके। जैसे कि आप लोग स्कूल में अलग अलग क्लास में बैठते हैं, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, इधर मिडिल के बच्चे लोग भी छठवीं, सातवीं, आठवीं के अलग अलग बैठते हैं और नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं सभी क्लास के बच्चे जो है अलग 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 रूम में बैठते हैं। अलग अलग रूम में बैठने से क्या होता है, उनको पढ़ाने में और उनको खुद पढ़ने में जो है सुविधा होता है। वैसे ही जो भी जीव है, जो भी ऑर्गेनिज्म है, उनको भी अलग अलग क्लासिफाइड कर देने से उनके बारे में जानने में सुविधा होता है, उनके बिहेवियर के बारे में, उनके गुणों, उनके कैरेक्टर के बारे में जानने से सुविधा होता है। इसलिए इनको क्या किया जाता है, ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाइड किया जाता है, अलग अलग सेक्शन में उनको बांटा जाता है, क्लासिफाइड किया जाता है अलग अलग क्लास में। और जैसे भी देखो, और यदि लाइब्रेरी में बुक है और बुक को सब एक जगह रख दिया गया है तो हमको अपने क्लास का बुक भी ढूंढने में परेशानी होगा। तो इसीलिए लाइब्रेरी के बुक को अलग अलग क्लास को अलग अलग जगह रखा जाता है। जैसे आप लोग भी स्कूल में पढ़ रहे हैं तो आप भी आपका क्लास का रूम अलग है। तो क्लासिफाइड करने के लिए जो है बहुत सारे साइंटिस्ट आए एक एक करके, जिसमें सबसे पहले जो है classification में जो अरस्तु है, अरस्तु इन्होंने दिया, इन्होंने जो जीवों को लिविंग और नॉन लिविंग में क्लासिफाइड किया। उसके बाद जैसे कि और टू किंगडम classification आया, थ्री किंगडम classification आया, फोर किंगडम classification आया और फाइव किंगडम classification और सिक्स किंगडम classification में सभी जीवों को जो है बांटा गया है। तो सबसे पहले जो है जीवों को या फिर जो जीव नहीं है उनको जो है सबसे पहले अरस्तु, ये जो आप लोग डायग्राम में दिख रहे हैं यही अरस्तु हैं। इन्होंने सब सबसे पहले पृथ्वी में जो भी है उपस्थित है उसको लिविंग और नॉन लिविंग में बांटा है ना। किसमें? जो जीवित हैं, जो जीव हैं, जो रेस्पिरेशन कर सकते हैं, रिप्रोडक्शन कर सकते हैं, लोकोमोशन कर सकते हैं, उनको लिविंग में बांटा। और जो निर्जीव हैं, जिन जिनमें जीव नहीं है, जो रेस्पिरेशन, लोकोमोशन, रिप्रोडक्शन नहीं कर सकते, उनको नॉन लिविंग में बांटा गया है। लिविंग क्या है? जैसे पेड़ पौधे, ये एनिमल क्या है, प्लांट क्या है, ये लिविंग है। नॉन लिविंग क्या है, पेन, कॉपी, दीवार, सड़क, है ना, दरवाजा, ये कुर्सी, टेबल, ये सब क्या है, नॉन लिविंग। इसमें बांटा किसने, अरस्तु ने। उसके बाद जो है आप लोग के, को दिखाई दे रहा होगा यहाँ सेकंड नंबर में, देखो अरस्तु ने तो नॉन लिविंग नॉन लिविंग में बांट दिया। उसके बाद जो है एक साइंटिस्ट और है जैसे कैरोलस linnaeus. कैरोलस linnaeus ने टू किंगडम classification दिया। जो डायग्राम में दिख रहे हैं वही क्या है, कैरोलस linnaeus साइंटिस्ट हैं। तो देखिए इन्होंने दिया, इसको हमको अच्छे से जानना है, किसको, कैरोलस linnaeus वाला ये टू किंगडम classification को। और तो जान लेते हैं। देखो जो ये कैरोलस linnaeus हैं, इन्होंने टू किंगडम classification दिया और उन्होंने ऑर्गेनिज्म जो जीव है उनको दो भागों में बांट दिया, किसमें, एक प्लांटी और दूसरा एनिमेलिया में बांट दिया। उनका फेमस बुक है जिसको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो इस पहला बुक का नाम है स्पेसिस प्लांटिरम और दूसरा है सिस्टेमा नेचुरी, सिस्टेमा नेचुरी। इन्होंने जो है प्रपोज बाइनोमियल नोमेनक्लेचर को भी प्रपोज किया था। किसका दिया था, बाइनोमियल नोमेनक्लेचर को भी किसने, कैरोलस linnaeus ने प्रपोज किया था, है ना। इसके बाद देखो ये टू किंगडम classification के बाद जो है और भी बहुत सारे classification आए, है ना। पहले में हम लोगों ने अरस्तु जो लिविंग और नॉन लिविंग में बांट दिया, दूसरे में कैरोलस linnaeus ने टू किंगडम classification में बांटा, और तीसरा जो है थ्री किंगडम classification, इसको जो है अर्नेस्ट हिकल साइंटिस्ट ने क्लासिफाइड किया है जीवों को तीन तीन किंगडम classification में। लेकिन यह आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है तो इसको डिटेल से नहीं जानने वाले हैं, हायर क्लास में अच्छे से जानेंगे थ्री किंगडम classification. उसके बाद देखो फोर किंगडम classification को कोपलैंड ने दिया था, ये भी आपके सिलेबस में नहीं है तो इसको भी हायर क्लास में आप लोग जानेंगे। फाइव किंगडम classification ये आप लोग के सिलेबस का पार्ट है, इसको अच्छे से जानेंगे। तो फाइव किंगडम classification किसने दिया था, व्हिटकर ने दिया था, है ना। इसको अच्छे से जानने वाले हैं, जो आप लोग को डायग्राम में दिख रहे हैं यही व्हिटकर हैं। और ये सिक्स किंगडम classification किसने दिया था, कार्ल वूज ने दिया था, जो दिख रहे हैं। तो सिक्स किंगडम classification भी आपके टॉपिक का पार्ट नहीं है। तो हम लोग जो है फाइनली किसको जानेंगे, ये जान चुका है हम लोग हम लोगों ने अरस्तु वाला, दूसरा हम लोगों ने जान चुका है किसका, कैरोलस linnaeus का। जो हम लोग पांचवा जानेंगे किसके बारे में, फाइव किंगडम classification के बारे में, क्योंकि आपके सिलेबस में है। तो फाइव किंगडम classification में जो व्हिटकर हैं इन्होंने ऑर्गेनिज्म को पांच भागों में कैटेगराइज किया। पहला है मोनेरा, दूसरा प्रोटिस्टा, तीसरा फंजाई, चौथा प्लांटी और पांचवा है एनिमेलिया।
तो हम लोग जो है डिटेल से जानेंगे इसके नेक्स्ट एपिसोड में फाइव किंगडम classification का मोनेरा वाला पार्ट, है ना। तो एपिसोड को लगातार एक एक करके देखते जाइए, आपको पूरा समझ में आएगा। और आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में।